हाय दोस्तों, आज हम लोग यूज Of Beyond पढ़ेंगे और ये हमारे ट्रांसलेशन सीरीज का हिस्सा है और इसको आप पढ़ के अपना ट्रांसलेशन बहुत हाई लेवल तक पहुंचा सकते हैं। सो शुरू करते हैं। तो सो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि मैं और अधिक वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट हो सकूं और आपके ट्रांसलेशन को एक नई ऊंचाई तक पहुंचा सकूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यूज Of Beyond यानी Beyond का जो उपयोग होता है। इंट्रोडक्शन देख लीजिए इसका। इसका प्रयोग बस की बात नहीं है, यानी Beyond का मीनिंग होता है बस की बात नहीं है के लिए करते हैं। यानी Beyond का जो हिंदी इसका अर्थ होता है वो होता है बस की बात नहीं है करते हैं। इसका प्रयोग ऊपर दिए हुए, इसका प्रयोग जो जिरंड और इन्फिनेटिव के साथ करते हैं। इसका प्रयोग जो होता है वो हमेशा जिरंड या इन्फिनेटिव के साथ होता है और इसका एग्जाम्पल भी आप दे सकते हैं और इतना अच्छा एग्जाम्पल है, अंग्रेजी बोलना तुम्हारे बस की बात नहीं है, यानी speaking English is beyond you. इसको एक और तरीके से बना सकते हैं, to speak English is beyond you. यहाँ जो प्रयोग किया गया ये जिरंड है क्योंकि स्पीक जो वर्ब है उसमें I N G लगा हुआ है, ये जिरंड फॉर्म में है और यहाँ जो स्पीक है यह इन्फिनेटिव फॉर्म में लगा हुआ है। यानी आप अंग्रेजी बोलना तुम्हारे बस की बात नहीं है। यहाँ आप इसका प्रयोग दो तरीके से बना सकते हैं, speaking English is a beyond you या to speak English is a beyond you. और इसका मीनिंग यहाँ Beyond का प्रयोग हुआ है बस की बात नहीं के लिए हुआ है, आप, आपको इसका प्रयोग कर सकते हैं। अंग्रेजी बोलना तुम्हारे बस की बात नहीं है, यानी speaking English is beyond you, to speak English is beyond you. और सेकंड एग्जाम्पल देख सकते हैं, चेस खेलना तुम्हारे बस की बात नहीं है, playing chess is beyond you. ये आपका जिरंड फॉर्म में है, यहाँ प्ले के, के, के लास्ट में I N G लगा हुआ है, playing chess is beyond you. और यहाँ देख सकते हैं इन्फिनेटिव फॉर्म में बनाया गया, to play chess is beyond you. और आगे भी देख सकते हैं, मैच जीतना तुम्हारे बस की बात नहीं है, यानी winning the match is beyond you. ये जी, आपका जिरंड फॉर्म में है, यहाँ विन के नीचे I N G लगा हुआ है। या एक और तरीके से इसको बना सकते हैं इन्फिनेटिव फॉर्म में, to win the match is beyond you. देख सकते हैं कितना आसान तरीके से हम इसको बना सकते हैं। और आगे भी एग्जाम्पल देख सकते हैं, मुझे हराना किसी के बस की बात नहीं है, defeating me is beyond anyone. देख सकते हैं ये आपका जिरंड के फॉर्म में है, defeating me, defeating me is beyond you. और एक तरीके से और बनाया बनाया जा सकता है, to defeat me is beyond anyone. और writing story is beyond him, यानी स्टोरी लिखना उसके बस की बात नहीं है, या to write story is beyond him, यानी स्टोरी लिखना उसके बस की बात नहीं है। ये जो है आपका इन जिरंड फॉर्म में है, टू राइट यह जो है आपका इन्फिनेटिव फॉर्म में। तो देख सकते हैं आप, आप देख सकते हैं जो यूज Of Beyond है वो कितना आसान है और आप इसको पढ़ के बहुत अच्छा रिस्पॉन्स पा सकते हैं। तो so please subscribe my channel and hit the bell icon.